यह हमारे नीम्बू के पीसिज हैं नीम्बू को हमने चार टुकड़ों में काट लिया है यह हमारा नमक है यह मिर्चे लाल और यह गरम मसाला है इन सबसे आज हम बनाएंगे नीम्बू का स्वादिश कि अब हम इसमें यह जो हमने नीम्बू के टुकड़े करेते हैं वह हम इस डब्बे में डालेंगे अब स्वाद अनुसार नमक डालेंगे गरम मसाला डालेंगे स्वाद के अनुसार स्वाद के नुसार मिर्चा डालेंगे फिर इसको हम लिक परेंगे उसके बार इसको हम रख देंगे कि अनुसार बनके तयार हो गया है एक अप्ते बाद आप इसको रोटी या पराठे के साथ खा सकते हों स्वाद k लिए झाल